नमस्कार, चैनल ज्ञान री बातां में आपका स्वागत है। मैं सविता। आज इस वीडियो में हम व्यंजन व व्यंजनों के प्रकारों के बारे में जानेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। व्यंजन, जिन वर्णों को बोलने के लिए स्वर की सहायता लेनी पड़ती है उन्हें व्यंजन कहते हैं। दूसरे शब्दों में व्यंजन उन वर्णों को कहते हैं जिनके उच्चारण में स्वर वर्णों की सहायता ली जाती है, जैसे क, ख, ग, च, छ, त, थ, द, भ, म आदि। क से विसर्ग तक सभी वर्ण व्यंजन है। प्रत्येक व्यंजन के उच्चारण में अ की ध्वनि छिपी रहती है। अ के बिना व्यंजन का उच्चारण संभव नहीं, जैसे ख हलंत प्लस ए बराबर ख, प हलंत प्लस ए बराबर प। व्यंजन वह ध्वनि है जिसके उच्चारण में भीतर से आती हुई वायु मुख में कहीं न कहीं किसी न किसी रूप में बाधित होती है। स्वर्ण वर्ण स्वतंत्र और व्यंजन वर्ण स्वर पर आश्रित है। हिंदी में व्यंजन वर्णों की संख्या तैंतीस है। व्यंजनों के प्रकार। व्यंजन तीन प्रकार के होते हैं, स्पर्श व्यंजन, अंतस्थ व्यंजन, ऊष्म व्यंजन। अभी देखते हैं स्पर्श व्यंजन। स्पर्श का अर्थ होता है छूना। जिन व्यंजनों का उच्चारण करते समय जीभ मुंह के किसी भाग जैसे कंठ, तालु, मूर्धा, दांत अथवा होठ का स्पर्श करती है उन्हें स्पर्श व्यंजन कहते हैं। दूसरे शब्दों में ये कंठ, तालु, मूर्धा, दंत और ओष्ठ स्थानों के स्पर्श से बोले जाते हैं, इसी से इन्हें स्पर्श व्यंजन कहते हैं। इन्हें हम वर्गीय व्यंजन भी कहते हैं क्योंकि ये उच्चारण स्थान की अलग-अलग एकता लिए हुए वर्गों में विभक्त हैं। ये 25 व्यंजन होते हैं। क वर्ग, क वर्ग के अंतर्गत आते हैं क, ख, ग, घ, ण। ये कंठ का स्पर्श करते हैं। च वर्ग, च वर्ग के अंतर्गत आते हैं च, छ, ज, झ, ण। ये तालु का स्पर्श करते हैं। ट वर्ग, ट, ठ, ड, ढ, ण। ये मूर्धा का स्पर्श करते हैं। त वर्ग, त वर्ग के अंतर्गत आते हैं त, थ, द, ध, न। ये दांतों का स्पर्श करते हैं। प वर्ग, प, फ, ब, भ, म। ये होठों का स्पर्श करते हैं।
अंतस्थ व्यंजन। अंत का अर्थ होता है भीतर। उच्चारण के समय जो व्यंजन मुंह के भीतर ही रहे उन्हें अंतस्थ व्यंजन कहते हैं। अंत है बराबर मध्य बीच, स्थ बराबर स्थित। इन व्यंजनों का उच्चारण स्वर तथा व्यंजन के मध्य का होता है। उच्चारण के समय जिह्वा मुख के किसी भाग को स्पर्श नहीं करती। ये व्यंजन चार होते हैं, य, र, ल, व। इनका उच्चारण जीभ, तालु, दांत और होठों के परस्पर सटाने से होता है, किंतु कहीं भी पूर्ण स्पर्श नहीं होता। अतः ये चारों अंतस्थ व्यंजन या अर्धस्वर कहलाते हैं। ऊष्म व्यंजन। ऊष्म का अर्थ होता है गर्म। जिन वर्णों के उच्चारण के समय हवा मुंह के विभिन्न भागों से टकराए और सांस में गर्मी पैदा कर दे, उन्हें ऊष्म व्यंजन कहते हैं। ऊष्म बराबर गर्म। इन व्यंजनों के उच्चारण के समय वायु मुख से रगड़ खाकर ऊष्मा पैदा करती है, यानी उच्चारण के समय मुख से गर्म हवा निकलती है। ऊष्म व्यंजनों का उच्चारण एक प्रकार की रगड़ या घर्षण से उत्पन्न ऊष्म वायु से होता है। ये भी चार व्यंजन होते हैं, स, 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 है। उच्चारण स्थान के आधार पर व्यंजनों का वर्गीकरण। व्यंजनों का उच्चारण करते समय हवा मुख के अलग-अलग भागों से टकराती है। उच्चारण के अंगों के आधार पर व्यंजनों का वर्गीकरण इस प्रकार है। कंठ गले से क, ख, ग, घ, ण, अ, आ। तालु कठोर तालु से च, छ, ज, झ, ण, ई, ई, य, श। मूर्धा कठोर तालु के अगले भाग से ट, ठ, ड, ढ, ण, ऋ, र, स। दंत दांतों से त, थ, द, ध, न, ल, स, ज। ओष्ठ दोनों होठों से प, फ, ब, भ, म, उ, ऊ। अनुनासिक या नासिक्य अण, ण, ह, न, म। कंठ तालु ए और आई। कंठोष्ठ ओ, औ। श्वास प्राण वायु की मात्रा के आधार पर वर्ण भेद। उच्चारण में वायु प्रक्षेप की दृष्टि से व्यंजनों के दो भेद हैं, अल्प प्राण और महाप्राण। अल्प प्राण जिनके उच्चारण में श्वास पूर्व से अल्प मात्रा में निकले और जिनमें हकार जैसी ध्वनि नहीं होती, उन्हें अल्प प्राण कहते हैं। सरल शब्दों में जिन वर्णों के उच्चारण में वायु की मात्रा कम होती है वे अल्प प्राण कहलाते हैं। प्रत्येक वर्ग का पहला, तीसरा और पांचवा वर्ण अल्प प्राण व्यंजन है, जैसे क, ग, ण, ज, ण, ट, ड, ण, त, द, न, प, ब, म। अंतस्थ अंतस्थ य, र, ल, व भी अल्प प्राणी है। जो अंतस्थ व्यंजन है य, र, ल, व वो भी क्या है? अल्प प्राण है। महाप्राण जिनके उच्चारण में हकार जैसी ध्वनि विशेष रूप से रहती है और श्वास अधिक मात्रा में निकलती है उन्हें महाप्राण कहते हैं। सरल शब्दों में जिन वर्णों के उच्चारण में वायु की मात्रा अधिक होती है वे महाप्राण कहलाते हैं। प्रत्येक वर्ग का दूसरा और चौथा वर्ण तथा समस्त ऊष्म वर्ण महाप्राण हैं, जैसे ख, घ, छ, झ, ठ, ड, थ, ध, फ, भ और श, स, स, है। संक्षेप में अल्पप्राण वर्णों की अपेक्षा महाप्राणों में प्राणवायु का उपयोग अधिक श्रमपूर्वक है। संयुक्त व्यंजन दो व्यंजन दो या दो से अधिक व्यंजनों के मेल से बनते हैं, वे संयुक्त व्यंजन कहलाते हैं। ये संख्या में चार हैं, जैसे छ, क प्लस छ प्लस ए बराबर छ, रक्षक, भक्षक, क्षोभ, छ। त्रय, त हलंत प्लस र हलंत प्लस ए बराबर त्रय, जैसे पत्रिका, त्राण, सर्वत्र, त्रिकोण। ज्ञ प्लस जय प्लस अण प्लस ए बराबर ज्ञ, सर्वज्ञ, ज्ञाता, विज्ञान, विज्ञापन। श्रय, श हलंत प्लस र हलंत प्लस ए श्रय, श्रीमती, श्रम, परिश्रम, स्वर्ण। संयुक्त व्यंजन में पहला व्यंजन स्वर रहित तथा दूसरा व्यंजन स्वर सहित होता है। द्वित व्यंजन जब एक व्यंजन का अपने समरूप व्यंजन से मेल होता है तब वह द्वित व्यंजन कहलाता है, जैसे क हलंत प्लस क बराबर प क हलंत का, जैसे बन गया ये पक्का। च हलंत प्लस च बराबर कच्चा। मैं हलंत प्लस मैं बराबर चम्मच। त हलंत प्लस त बराबर प। द्वित व्यंजन में भी पहला व्यंजन स्वर रहित तथा दूसरा व्यंजन स्वर सहित होता है। संयुक्ताक्षर जब एक स्वर रहित व्यंजन अन्य स्वर सहित व्यंजन से मिलता है तब वह संयुक्ताक्षर कहलाता है, जैसे क हलंत प्लस त बराबर कत, संयुक्त। श हलंत प्लस थ स्थ बराबर स्थान। श हलंत प्लस व बराबर स्व बराबर स्वाद। द हलंत प्लस ध दद शुद्ध। यहाँ दो अलग अलग व्यंजन मिलकर कोई व्यंजन नहीं बनाते। वर्णों की मात्राएं। व्यंजन वर्णों के उच्चारण में जिन स्वरमूलक चिन्हों का व्यवहार होता है उन्हें मात्राएं कहते हैं। दूसरे शब्दों में स्वरों के व्यंजन में मिलने के इन रूपों को भी मात्रा कहते हैं, क्योंकि मात्राएं तो स्वरों की होती है। ये मात्राएं दस हैं, जैसे आ की मात्रा, छोटी ई की मात्रा, बड़ी ई की मात्रा, ओ की मात्रा, औ की मात्रा, ए की मात्रा, ऐ की मात्रा। ये मात्राएं केवल व्यंजनों में लगती है, जैसे का, की, जैसे क के आ की मात्रा लगी का, की, की, कु, कु, क्री, के, कई, को, कौ इत्यादि। स्वर वर्णों की ही ह्रस्व, दीर्घ छंद में लघु गुरु मात्राएं होती है, जो व्यंजनों में लगने पर उनकी मात्राएं हो जाती हैं। हाँ, व्यंजनों में लगने पर स्वर उपयुक्त दस रूपों के हो जाते हैं। घोष और अघोष व्यंजन। घोष व्यंजन नाद की दृष्टि से जिन व्यंजन वर्णों के उच्चारण में स्वर तंत्रियां झंकृत होती हैं वे घोष कहलाते हैं। अघोष व्यंजन नाद की दृष्टि से जिन व्यंजन वर्णों के उच्चारण में स्वर तंत्रियां झंकृत नहीं होती वे अघोष कहलाते हैं। घोष में केवल नाद का उपयोग होता है, जबकि अघोष में केवल श्वास का। उदाहरण के लिए अघोष वर्ण क, ख, च, छ, ट, ठ, त, थ, प, फ, श, श, श। घोष वर्ण प्रत्येक वर्ग का तीसरा, चौथा और पांचवा वर्ण सारे स्वर्ण वर्ण य, र, ल, व और है। हल। हल व्यंजनों के नीचे जब एक तिरछी रेखा लगाई जाए तब उसे हल कहते हैं। हल लगाने का अर्थ है कि व्यंजन में स्वर वर्ण का बिल्कुल अभाव है या व्यंजन आधा है। जैसे क व्यंजन वर्ण है, इसमें अ स्वर वर्ण की ध्वनि छिपी है। यदि हम इस ध्वनि को बिल्कुल अलग कर देना चाहें तो क में हलंत या हल चिन्ह लगाना आवश्यक होगा। ऐसी स्थिति में इसके रूप इस प्रकार होंगे: क हलंत, ख हलंत, ग हलंत, च।
हिंदी के नए वर्ण। हिंदी वर्णमाला में पांच नए व्यंजन छ, त्र, ग, ण और ढ जोड़े गए हैं, किंतु इनमें प्रथम तीन स्वतंत्र न होकर संयुक्त व्यंजन है जिनका खंड किया जा सकता है। जैसे क हलंत प्लस छ मिलके बना है छ, त हलंत प्लस र मिलके बना है त्रय, ज हलंत अण मिलके बना है ज्ञ। अतः छ, त्रय और ज्ञ की गिनती स्वतंत्र वर्णों में नहीं होती। ड और ढ के नीचे बिंदु लगाकर दो नए अक्षर ड और ढ बनाए गए हैं। ये संयुक्त व्यंजन है। यहाँ ड ढ में र की ध्वनि मिली है। इनका उच्चारण साधारणतः मूर्धा से होता है, किंतु कभी-कभी जीभ का अगला भाग उलटकर मूर्धा में लगाने से भी वे उच्चारित होते हैं। हिंदी में अरबी फारसी की ध्वनियों को भी अपनाने की चेष्टा है। व्यंजनों के नीचे बिंदु लगाकर इन नई विदेशी ध्वनियों को बनाए रखने की चेष्टा की गई है, जैसे कलम, खैर, ज़रूरत। किंतु हिंदी के विद्वानों पंडित किशोरीदास वाजपेयी, प्रणक जी टंडन जी, काशी नागरी प्रचारणी सभा और हिंदी साहित्य सम्मेलन को यह स्वीकार नहीं है। इनका कहना है कि फारसी अरबी से आए शब्दों के नीचे बिंदी लगाए बिना इन शब्दों को अपनी भाषा की प्रकृति के अनुरूप लिखा जाना चाहिए। बंगला और मराठी में भी ऐसा ही होता है। धन्यवाद। मिलते हैं एक नई वीडियो।